Hello friends, मैं विकास चौधरी स्वागत करता हूं आपका अपने यूट्यूब चैनल में। तो आज का जो हमारा project रहेगा दोस्तों वो रहेगा एक 12 Volt Room heater, जो कि आप घर पे आसानी से और बहुत ही सस्ते प्राइस पे बना सकते हो। इसको बनाने का जो टोटल खर्चा होगा दोस्तों वो 30 से 40 रुपए से ज़्यादा नहीं होगा। तो शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि आप वीडियो को पूरा जरूर देखें, वीडियो को लाइक जरूर करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें और जिसने भी हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब जरूर कर ले, साथ ही साथ बेल आइकन भी प्रेस कर ले लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हमें यहाँ एक आयरन सीट चाहिए या फिर आप मेटल सीट भी बोल सकते हो इसको। ये दोस्तों आपको जहाँ पे अलमीरा वगैरह बनती है उनके पास आपको ये इजीली अवेलेबल हो जाएगी। आपको अगर जान पहचान वगैरह है तो आपको ये फ्री में मिल जाएगी, अदरवाइज़ आपको ये 10 से 15 रुपये में ईजिली मिल जाएगी। तो मैं 10 सेंटीमीटर के ऊपर मार्क कर लेता हूँ। बाकी इसकी जो लंबाई और चौड़ाई वो अलग रहेगी, क्योंकि अगर आपका जो हीटर रोड है उसका जो लेंथ है वो अलग है तो उसकी साइज़ अलग रहेगी। तो मैं यहाँ पे 10 सेंटीमीटर के ऊपर मार्क कर लेता हूँ और फिर इसकी जो कटिंग प्रोसेस है वो यहाँ पे हम कंप्लीट करेंगे। तो मैं यहाँ पे कटर की हेल्प से कर रहा हूँ। अगर आपके पास ऐसे कटिंग टूल वगैरह नहीं है तो दोस्तों जहाँ से ये सीट आप परचेज करते हो तो आप उनसे भी, उनके पास कटर रहते हैं तो उनसे भी आप कटवा सकते हैं। तो अभी हमें सिर्फ दो-दो सेंटीमीटर के ऊपर मार्क करने हैं दोनों साइड में। जो सीट हमने 10 सेंटीमीटर की जो सीट ली है उसके दोनों सिरों के ऊपर दो-दो सेंटीमीटर के ऊपर मार्क करना है। मार्क करने के बाद हमें उन्हें फोल्ड करना है, यू शेप हमें इसको देनी है। तो इसी तरीके से जो लाइन हमने करी थी तो मैं नीचे लकड़ी का एक फट्टा लेके उसके ऊपर रख के और हैमर से आप धीरे धीरे चोट मारोगे तो बिल्कुल ये हमारा यू शेप में आ जाएगा। तो दोनों सिरे मैं इसी तरीके से फोल्ड करूँगा और फोल्ड करने के बाद फिर मैं आगे का पूरा प्रोसेस आपको दिखाता हूँ। तो ये देखिए, तो मैंने यहाँ पे कंप्लीट कर लिया है। बस इसमें सबसे बड़ी दिक्कत ये है दोस्तों कि इसके जो किनारे हैं या कि ये इस कॉर्नर है वो आपको लग सकता है, तो इसे हमें साइड से थोड़ा कट करना पड़ेगा ताकि आपको कोई चोट वगैरह ना लगे। ये देखिए इसी तरीके से तो मैं दोनों सिरों के ऊपर भी ऐसे ही कट लगा दूंगा ताकि हमें हाथ कटने का कोई चांस ना रहे और रेती की हेल्प से इन्हें फिनिश भी कर दूंगा। अब हमें यहाँ पे 13 एम एम की मार्क कर लेना है क्योंकि हमें यहाँ पे दो होल निकालने होंगे। तो मैं तेरह सेंटीमीटर, सॉरी, तेरह एम एम के दो होल करूँगा। तो यहाँ पे आयरन की ये जो जितनी भी प्रोसेस दिखा रहा हूँ मैं दोस्तों, आप वहीं मेटल वाली सीट की जो दुकान है या शॉप है उसी के ऊपर आप ये इजीली उन्हीं हार्डवेयर जो वर्क करते हैं उन्हीं से भी ये काम करवा सकते हैं। वो आपके 10 से 15 रुपये और एक्स्ट्रा ले लेंगे, बाकी आपका ये कंप्लीट काम करके आपको दे देंगे। तो दो यहाँ पे लकड़ी के टुकड़े मैंने लिए हैं सेम साइज़ के, 5 सेंटीमीटर के, क्योंकि जो हमने लिया था, जो सीट ली थी वो 10 सेंटीमीटर की थी, तो दो दो का हमने फोल्ड कर दिया, बाकी बचा 6 सेंटीमीटर। तो 6 सेंटीमीटर की जगह मैं यहाँ पे 5 सेंटीमीटर के दो पीस ले रहा हूँ। हाइट आप छोटी ज़्यादा कर सकते हैं। तो जो सीट हमने काटी थी जिसमें होल किए थे, तो उसी लकड़ी के जो टुकड़े हैं उनके नीचे हम होल करके और यहाँ पे ड्रिल करेंगे। ड्रिल करने के बाद हमें यहाँ पे स्क्रू ड्राइवर की हेल्प से इनको टाइट करेंगे। तो ये देखिए, तो इसी तरीके से आप भी होल कर सकते हैं। और जितनी प्रोसेस मैं आपको दिखा रहा हूँ दोस्तों, अगर आपसे नहीं हो पा रही है तो आप वो हार्डवेयर शॉप जहाँ पे ये रिपेयरिंग वगैरह का काम होता है, जहाँ पे ये आयरन की जो एलिमेंट बनती है, अलमीरा वगैरह, तो उनसे भी ये काम आप करवा सकते हो। ये देखिए, तो अब यहाँ पे दो हमें स्क्रू लेने हैं और इसको यहाँ पे स्क्रू ड्राइवर की हेल्प से आपको फिक्स कर देना है। थोड़ा सा मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ, बाकी मैं वीडियो को जो दूसरा पार्ट है वो यहाँ पे स्किप कर दूंगा। जैसे ही आप इसको स्क्रू ड्राइवर की हेल्प से इसको टाइट करते हैं तो ये बहुत ही अच्छे से टाइट हो जाएगा और बिल्कुल भी मजबूती के साथ इसके साथ अटैच हो जाएगा। तो आप ऐसा ही हीटर बना सकते हैं और यूज़ भी कर सकते हैं, जिसमें आपका पावर कंजप्शन बहुत हद तक कम हो जाएगा। पावर कंजप्शन कम होगा तो आपका बिजली का बिल भी कम हो जाएगा। तो ये देखिए, दोनों सिरों के ऊपर मैंने लकड़ी के जो टुकड़े हमने लिए थे, अब इसके ऊपर मैं ब्लैक कलर का पेंट करूँगा। आप चाहें तो किसी भी तरह का कलर कर सकते हैं, रेड ले लिए, जो भी आपको पसंद हो, रेड ब्लू जो भी आप उसी तरीके का कलर आप ले लें। तो मैं कलर जब तक सूखता है उससे पहले हम एलिमेंट तैयार कर लेते हैं। ख़राब एलिमेंट ही लेना है, क्योंकि अगर आपके पास पुराना अगर नया रखा हुआ है तो आप उसको भी यूज़ करके 12 वोल्ट में कन्वर्ट कर सकते हैं, जिससे आपके कोई हीटिंग का इशू भी नहीं रहेगा और आपका जो बिजली कंजम्पशन है या बिजली का जो बिल है वो भी बहुत हद तक कम हो जाएगा। तो सबसे पहले मैंने मल्टीमीटर को कंटिन्यूटी के ऊपर सेट कर लिया है। अब दोनों सिरों के ऊपर लगा के हम चेक करेंगे, जिसमें कंटिन्यूटी आएगी वो बिल्कुल ओके है और जिसमें नहीं आएगी वो ख़राब है। तो जो हमारा पहले वाला जो एलिमेंट है वो यहाँ पे ख़राब है दोस्तों, दूसरा वाला बिल्कुल ओके है, वर्किंग कंडीशन में है। तो मैं जो पहले वाला है उसी का यूज़ करके मैं आपको 12 वोल्ट में कैसे कन्वर्ट करना है वो मैं आप पे चेक करवाऊँगा आपको। ये दोस्तों इसके जो पावर कंजप्शन होगी वो 12 वोल्ट 6 एम्पेयर के आसपास रहेगी और जो वाट आप कैलकुलेट करोगे 12 इंटू सिक्स से तो लगभग आपका 72 के आसपास आएगा। ये 70 या 72, 75 के आसपास ये वॉट कंज्यूम करेगा और आपकी जो हीटिंग प्रोसेस है वो भी काफ़ी हद तक अच्छी रहेगी। ये देखिए, तो इसके दोनों साइड में जो नट बोल्ट दिए होते हैं दोस्तों वो आपको इजीली आराम से खोलने हैं, बिल्कुल धीरे धीरे, क्योंकि इसमें जो ग्लास की प्लेट आती है वो टूट सकती है। ये देखिए, इसी तरीके से आपको दोनों सिरों के ऊपर जो बोल्ट है उनको खोल लेना है। हमें सिर्फ इसका जो अंदर का जो एलिमेंट है वो यहाँ पे बाहर निकालना है। तो ये देखिए, मैंने दूसरी रोड ली है, पहले वाली मेरे से टूट गई थी दोस्तों। तो इसी के अंदर आप जो दोनों साइड के जो नट हैं वो खोल लीजिए और इसको बाहर निकाल लीजिए। और ये एलिमेंट है 1000 वाट का एलिमेंट है दोस्तों, ये आपको 15 से 20 रुपए में मिल जाता है इलेक्ट्रिकल हार्डवेयर शॉप के ऊपर। हमें सिर्फ यहाँ पे छोटा सा पीस चाहिए होगा। तो इसके ऊपर पहले से ही एक सर्किल दिया हुआ है जिसमें हम बोल्ट वगैरह लगाते हैं, तो उसको मैंने यहाँ पे हटा दिया है। हमें यहाँ पे छोटा सा पीस चाहिए होगा 12 वोल्ट। अगर आपको ज़्यादा पावर या ज़्यादा एम्पेयर वाला चाहिए तो आप और ज़्यादा भी ले सकते हो। तो मैं यहाँ पे सिंपली आधा इंच का ही पीस लूँगा।
अगर आपको 12 एम्पेयर, अगर आप आधा इंची का लेते हैं तो लगभग आपका 6 एम्पेयर आता है। अगर आप एक इंची का लेते हो तो 12 एम्पेयर के आसपास कंज्यूम करेगा ये। तो उसी अकॉर्डिंग आप देख सकते हैं, आपकी जो भी डिमांड है, जो भी आपकी रिक्वायरमेंट है, उसके अकॉर्डिंग आप यहाँ पे काट लीजिए। तो मैं यहाँ पे आधे इंच का छोटा सा पीस लूँगा और वो यहाँ पे कट कर लूँगा कटर की हेल्प से। और बाकी जो भी हमारा एलिमेंट बचा है उसको आप कहीं और भी यूज़ कर सकते हैं। तो अब इस प्लायर की हेल्प से इसको आपको जैसे स्प्रिंग को आप खींचते हो, स्ट्रेस करते हो, उसी तरीके आपको खींचना है और खींच के आपको एक लंबा वायर बना लेना है। जितना हमारी जो ट्यूब है उसकी जो सेम साइज़ है उसी साइज़ से हमें इसको खींच के बढ़ा लेना है इसकी साइज़, क्योंकि हमें दोनों सिरों के ऊपर जो बोल्ट हमने काटे थे उस वो इसके ऊपर अटैच करने हैं। तो ये देखिए इसकी साइज़ का मैंने यहाँ पे कंप्लीट कर लिया है। अब इसके दोनों सिरों के ऊपर मैं यहाँ पे नट बोल्ट वगैरह जो भी हमने खोले थे पहले वो यहाँ पे मैं लगा देता हूँ। इसको बनाना बहुत ही अच्छा है, बहुत ही ईजी है दोस्तों, आप इजीली बना लोगे। इसका जो खर्चा है वो भी बहुत कम आएगा। तो इसके दोनों सिरों के ऊपर जो भी हमने बोल्ट खोले थे तो वो ही नट बोल्ट इसके ऊपर मैं यहाँ पे टाइट कर दूंगा। दोनों सिरों के ऊपर यानी मैंने नट लगा दिए हैं। अब जैसे हमने इसको निकाला था वैसे ही वापस इसको फिक्स कर देना है। बहुत ही सिंपल प्रोसेस है और आपका पावर कंजप्शन बहुत हद तक कम हो जाएगा दोस्तों, आपका बिजली का बिल ना के बराबर हो जाएगा। तो ये देखिए मैंने दोनों साइड में इसमें बोल्ट लगा दिए हैं। अब एक बार आपको मैं कंटिन्यूटी टेस्ट करके दिखा देता हूँ। तो मैंने मीटर को कंटिन्यूटी के ऊपर सेट कर लिया है। अब इसके दोनों सिरों के ऊपर मैं अटैच करके दिखाऊंगा। तो इससे आपको ये पता रहेगा कि आपका एलिमेंट है बिल्कुल ओके है, आप इसको यूज कर सकते हैं। तो रोड बनाने के बाद अब हमें दो वायर लेने हैं। तो यहाँ पे मैं एक वायर का जो आगे से छील के और उसको दो भागों में डिवाइड कर दूंगा, यानी कि दो पार्ट में डिवाइड करेंगे। और जहाँ हमारा जो एक रोड का एक सिरा है उसके ऊपर मैं ऐसे ही ट्विस्ट कर दूंगा और ऊपर से जो भी इसका बोल्ट है वो यहाँ पे मैं इसके साथ टाइट कर दूंगा। तो हमारा दोनों सिरे सेम इसी प्रोसेस के साथ दोनों वायर यहाँ पे कनेक्ट होंगे ताकि हमारा वायर भी लूज ना रहे और कोई भी कनेक्शन हमारा ख़राब ना हो। तो ये देखिए, तो पेंट हो सूखने के बाद कुछ इस तरीके से हमारा दिख रहा है। तो आप इसी जो हमने लकड़ी के जो टुकड़े लगाए थे उनको दोबारा लूज़ कर लीजिए। जब भी आपकी रोड ख़राब होती है या कुछ और होता है, आपको रिपेयर करना है तो आप इसी तरीके से इसको लूज़ करके आपकी रोड को चेंज कर सकते हैं। और आप यहाँ पे 12 वोल्ट की जगह अगर 300 वाट की अगर लाना लगाना चाहते हो तो वो भी आप यहाँ पे लगा सकते हैं ईजिली। बस आपको ध्यान यही रखना है कि जो जो भी रोड आप परचेज़ करते हो उसके साइड के अंदर आपको ऐसे ही पीओपी की कोटिंग होनी चाहिए ताकि आपकी लकड़ी का जलने का खतरा बहुत कम तक हद तक कम हो जाए। तो जैसे ही हमारी जो रोड है वो फिट हो जाती है उसके बाद में आप यहाँ पे वापस जो स्क्रू है उसको टाइट कर दीजिए। तो हमारा जो हीटर रोड है वो यहाँ पे एकदम फिक्स हो चुका है, बिल्कुल भी लूज़ नहीं है। तो यहाँ पे मैं एक जाली ले, एल्युमिनियम की जाली ले रहा हूँ दोस्तों। ये मैंने पाँच रुपये पर फिट परचेज़ की है, तो मुश्किल से ये फुट बाई फिट की है। तो आप आप पाँच रुपये या दस रुपये में ये भी परचेज़ कर सकते हैं। और जो भी हमने अब तक का जो खर्चा हमने इसके अंदर किया है दोस्तों, वो मुश्किल से बीस से या पच्चीस रुपये के आसपास हुआ है। तो ये देखिए, और जो इसके अंदर जो एलिमेंट है, जो हमने एलिमेंट को यूज़ किया था, वो भी मुश्किल से आपको दस से पंद्रह रुपये में नया मिल जाता है, बीस रुपये पच्चीस रुपये भी हो सकता है। तो ये देखिए, इसी तरीके से जो जाली है हमें यहाँ पे फिक्स करनी है। तो मैं जो लकड़ी के जो टुकड़े हैं उनके ऊपर होल करेंगे और जो स्क्रू है उसके हेल्प से इनको टाइट कर दूंगा। तो दो स्क्रू यहाँ पे मैं आपको लगा के दिखा देता हूँ, तो आपको भी इसी तरीके से अटैच करना है ताकि आपको जब भी आप हीटर ऑन करते हैं तो आपको हाथ जलने का यानी कि safety भी रहे। तो अब मैं आपको हीटर को ऑन करके दिखा देता हूँ। पहले तो मैं इसका जो नॉर्मल टेम्परेचर जो रहता है वो यहाँ पे मैं दिखा देता हूँ, चेक करवा देता हूँ। तो हमारा नॉर्मल टेम्परेचर रहता है लगभग पच्चीस पॉइंट समथिंग रहता है दोस्तों। अभी दिन का टाइम है तो इतना ये दिखा रहा है, बाकी अदरवाइज़ राजस्थान के अंदर काफ़ी ज़्यादा ठंड रहती है, रात को माइनस में भी चला जाता है कभी-कभी। तो यहाँ पे देखिए नॉर्मल जो टेम्परेचर है इसका पच्चीस पॉइंट टू है। तो अब मैं यहाँ पे जो बारह वोल्ट तीस एम्पेयर की जो पावर सप्लाई है वो यहाँ पे इसके साथ कनेक्ट करता हूँ। तो हमारा जो नॉर्मल टेम्परेचर है वो पच्चीस डिग्री के आसपास है। अब मैं दोनों वायर कनेक्ट कर देता हूँ, इसमें प्लस माइनस वगैरह कोई चक्कर है नहीं, तो आप किसी भी वायर को किसी भी टर्मिनल के ऊपर कनेक्ट कर दें। तो अब मैं दो सौ बीस वोल्ट से इसको कनेक्ट करता हूँ। कनेक्ट करते ही ये हीटिंग होना स्टार्ट हो जाता है। ये देखिए इसका टेम्परेचर धीरे-धीरे बढ़ना स्टार्ट हो गया। अब मैं यहाँ पे कुछ कटिंग कर देता हूँ, कुछ वीडियो फास्ट फॉरवर्ड भी करता हूँ ताकि वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो और आप बोर ना हो। तो ये देखिए जो हमारा टेम्परेचर है वो लगभग पैंतालीस डिग्री तक पहुँच चुका है। अब मैं मैक्सिमम कोशिश करूँगा कि आपको दिखाने की। तो अभी तक हमारा जो टेम्परेचर है वो पचास डिग्री तक पहुँच चुका है दोस्तों। ये देखिए लगभग हमारा जो टेम्परेचर है वो सिक्सटी डिग्री तक पहुंच गया है। अब मैं रूम के अंदर अंधेरे में आपको दिखा देता हूं कि जब भी हम इसको रूम के यानी कि अंधेरे में देखते हैं, जैसे ही हमारी जो रोड ग्लो करती है तो वैसे ही ये भी करती है। तो ये देखिए मैं ऑन ऑफ करके आपको दिखा दिया है। ये देखिए बिल्कुल वही सेम बारह वोल्ट की पावर सप्लाई है, ये सेम जो कि हमारा नॉर्मल एक हज़ार वाट का जो होता है उसी तरीके से ये भी वर्क कर रहा है। I hope दोस्तों वीडियो आपको काफ़ी पसंद आया होगा। अगर आप यहाँ तक आए हैं तो वीडियो को लाइक जरूर करके जाएं, अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। तो मिलते हैं अगले कोई इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। ऑल the best, बहुत बहुत धन्यवाद आपका वीडियो देखने के लिए।